इस वीडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तवाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाहले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपक पेट में बनने वाले एसिद की मात्रा को कम करता है और सीने में जलन और एसिद रिफलक्स से जुड़े दर्द से राहत दिलाता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है। जीवन शैली में कुछ साधारन बदलाव G.E.R.D. के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराज की पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें। छोटे अधिक बार भोजन करें। यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें। सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गए खुराक और अवधी में लें। इससे पूरा निगल लें। इससे चबाएं, कुछले या तोडे नहीं। अरेफ 40 mg, 150 mg कैपसूल एसर को खाली पेट लेना है। अरेफ 40 mg, 150 mg कैपसूल एसर दो दवाओं का एक मिश्रन है है पेंटोप्राजोल और इटोप्राइड। पेंटोप्राजोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक यानि की पी-पी-आई है। यह पेट में ऐसर की मातरा को कम करके काम करता है जो ऐसर से संबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है। अज़र आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद